तूटने की कगार पर आ गई है शोईब मलिक और सानिया मिर्जा किसी को अंदाजा तक नहीं था कि पाकिस्तानी क्रिकेटर और इंडियन टेनिस स्टार शादी के बंधन में भी बन सकते हैं जब ये जोड़ी बनी तो खूब हंगामा बरपा और उसके बाद तो हिंदुस्तानी भी शोईब को जीजा जी कहने लगे तानिया और शोईब की महबत ने सारी नफरतों को तरके नार खट दिया लेकिन हिंदुस्तान और पाकिस्तान की बीच प्यार की इस मिसाल को किसी की नजर लग गई और खबर है की बाद तलाव तक पहुँच गई है वजह ये तस्वीर और तस्वीर में दिख रही मौतरमा बताई जाती है आगे का चक्कर बताएं उससे पहले पाकिस्तानी आईशा को चान लीचिए आईशा एक पाकिस्तानी एक्टरस और मॉटल है उन्होंने शोईब मलिक के साथ एक फोटो शूट किया था इसके अलावा दोनोंने कई मौडलिंग असाइन्मेंट साथ में किये इतना ही नहीं कई पार्टीज में आईशा को शोईब के साथ स्पॉट भी किया गया शोईब पर पाकिस्तानी एक्टरस आईशा की कई तस्पीरें सोशल मीडिया में चर्चा का विशेवनी हुई है एक मैगजीन के लिए की गई ये बोल्ट फोटो शूट भी उसी चर्चा का हिस्सा है माना जा रहा है कि इस फोटो शूट के दौरान वो दोनों साथ आए थे शोईब मलिक ने लाइफ टीवी बर पूछे के इस सवाल का जवाब तो घुमा फिरा कर दे दिया लेकिन असलियत छिपाए नहीं छिपती मिया वीबी और वो की इस कहानी की मनजिल डिवार्स क्यों बताई जा रही है उसकी एक और वज़े जान लीजिए सानिया अपने बच्चे के साथ दोबई में रह रही है और शोइब क्रिकेट कंसल्टेंट बन कर पाकिस्तान में ही बैठे हैं यानि फासले तो लंबे हो चुके हैं सानिया दुबई में ही दूसरे घर में इसलिए शिप्ट हुई क्योंकि दोनों ने अपने बेटे इजान को को पैरेंटिंग करने का फैसला लिया है सानिया और शोइब की बीश दोरियों की खबरे सानिया मिर्जा के इंस्टाग्राम पोस्ट से भी साफ होती है सानिया मिर्जा ने अपने बेटे इजान के साथ एक तस्वीर शेयर करके लिखा कि ये पल्म मुश्किल भरे दोर से निकलने का एक जरिया है इतना ही नहीं कुछ दिनों पहले सानिया मिर्जा ने इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी शेयर की थी जिसमें लिखा था तूटे हुए दिल कहा जाते हैं अल्ला के पास सानिया ने अपने बायोग्राफी एस अगेंस्ट आउट्स में लिखा था कि शोईब से मुलापात उनकी जिंदगी के सबसे हसीन पलों में से एक था और शोईब से निगाह के लिए उन्होंने कितनी मुश्किलों का सामना किया अब शायद हालात बदल गए हैं उर्ती उर्ती खबरे बहुत आ रही है लेकिन ना तो अब तक सानिया ने कुछ कहा है और ना ही शोईब ने ऐसे में सच्चाई क्या है ये वक्त ही बताएगा मैं तुमसे प्यार नहीं करता है इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाटा